हड़प्पा सभ्यता को सिंधु घाटी सभ्यता के नाम से जाना जाता है क्योंकि इसके आरंभिक केंद्र सिंधु नदी की घाटी क्षेत्र में मिले हैं और इसे कांस्य सभ्यता के नाम से भी जाना जाता है क्योंकि इस सभ्यता के लोग बर्तन, मूर्तियाँ, औजार बनाने के लिए कांस्य का प्रयोग किया करते थे। हड़प्पा सभ्यता की खोज 1921 ईस्वी में R.B Dayaramsahni द्वारा की गई थी। साहनी का जन्म 16 दिसंबर अठारह को भेरा पंजाब, जो कि पाकिस्तान के पंजाब में स्थित है, में हुआ था। आरबी साहनी एक आर्कियोलॉजिस्ट थे। हड़प्पा सभ्यता के कालक्रम के विषय में विद्वानों में काफ़ी मतभेद है। सर जॉन मार्शल का विचार है कि हड़प्पा सभ्यता 3250 तथा 2750 ईस्वी पूर्व के मध्य प्रफुल्लित हुई। अर्नेस्ट मैकी का विश्वास है कि यह 2800 से 2500 ईस्वी पूर्व के बीच फली फूली। वहीं आर ई एम व्हीलर ने इसकी तिथि 2500 से 1500 ईस्वी पूर्व बताई है। Radio carbon dating. Radio carbon dating में किसी ऑब्जेक्ट जैसे जीव जंतु की आयु का अनुमान लगाया जाता है। इस विधि का प्रयोग 1940 ईस्वी में सर्वप्रथम यूनिवर्सिटी ऑफ शिकागो में विलर्ड लीबे द्वारा किया गया था। इस कार्यों के लिए कार्बन 12 तथा 14 का प्रयोग किया जाता है। रेडियो कार्बन डेटिंग के अनुसार हड़प्पा सभ्यता के कालक्रम को तीन चरणों में बांटा गया है, जिसमें सबसे पहला हड़प्पा का प्रारंभिक चरण जो कि 3500 से 2600 ईस्वी पूर्व तक था। हड़प्पा का दूसरा चरण जिसे विकसित चरण कहा जाता है 2600 से 1900 ईस्वी पूर्व था और तीसरा चरण उत्तरकालीन चरण 1900 से 1200 ईस्वी पूर्व तक था।